Hey guys, welcome back to my channel Deepika Style और मैं हूँ दीपिका। कैसे हैं आप सभी लोग? I hope सब ठीक होंगे। तो आज जो मैं recipe लेके आई हूँ वो है बहुत ज़्यादा हेल्दी है, पौष्टिक है। तो ये है मूंग दाल की vegetable khichdi. तो हम वैसे तो खिचड़ी बहुत कम खाते हैं, बट खाना चाहिए, हफ्ते में एक दिन तो खाना चाहिए खिचड़ी। बहुत ज़्यादा हेल्दी होती है और पौष्टिक भी होती है। तो चलिए हम recipe देखते हैं और शुरू करते हैं खिचड़ी बनाना। अगर मेरे चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिएगा। पास में ही बेल आइकन का बटन है तो उसे भी प्रेस करिएगा ताकि मेरी आगे की वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो खिचड़ी के लिए मैंने यहाँ पे एक कटोरी चावल और आधा कटोरी मूंग दाल का यूज़ किया है। क्वांटिटी आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं कि आपको कितना बनाना है। नेक्स्ट यहाँ पे मैंने कुछ वेजिटेबल लिए हैं काट के। यहाँ पे आलू है, गाजर है, शिमला मिर्च है, गोभी है, लौकी है। वेजिटेबल भी आप अपने अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, इसमें जो आपको पसंद है तो आप वो वेजिटेबल डाल सकते हैं। बीन्स भी लिए हैं मैंने यहाँ पे, अच्छे से इनको धो लिया था और छोटे-छोटे टुकड़ों में इनको काट लिया है। तो चलिए आगे की तैयारी शुरू करते हैं। तो दाल और चावल को मैंने कुकर में डाल दिया है। साथ ही साथ मैं इसमें जो, जो मैंने वेजिटेबल लिए थे उनको भी ऐड कर दूंगी। तो सारे वेजिटेबल मैंने यहाँ पर डाल दिए हैं और साथ ही साथ मैंने यहाँ पर डेढ़ गिलास पानी डाला है। मैं इसमें साथ में नमक भी ऐड कर दूँगी और आधी चम्मच मैं इसमें हल्दी भी ऐड करूँगी और आधी चम्मच मैं इसमें घी डालूँगी। घी से स्वाद बहुत अच्छा आता है खिचड़ी में। तो अब हम इनको मिक्स कर देते हैं और कुकर को हम गैस पे चढ़ा देते हैं। तीन से चार सीटी आने तक हम इसको पका लेते हैं खिचड़ी को। तो खिचड़ी का छौंक लगाने के लिए मैंने यहाँ पर लिए हैं प्याज लिया है, लंबा लंबा काट लिया है, एक चम्मच जीरा है और थोड़ा सा हींग पाउडर है। यहाँ पे अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट है। आप अपने हिसाब से तीखा कम ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ पे हल्दी पाउडर है, गरम मसाला है और एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर है। तो ये सारी चीज़ें हम खिचड़ी बनाने में यूज़ करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो गैस पे मैंने कढ़ाई चढ़ा दी है और गैस की फ्लेम को मैंने मीडियम रखा है और यहाँ पे मैंने दो चम्मच ऑयल का यूज़ किया है। अब हम इसमें जीरा डालेंगे और साथ ही साथ हमने जो हींग ली थी उसको भी डाल देंगे और इन दोनों को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे और जीरा हम गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेते हैं।
तो जीरा भुन चुका है, अब हम इसमें प्याज ऐड कर देंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसको भी, प्याज को भी गोल्डन ब्राउन होने तक भूनना है। तो प्याज हल्की गोल्डन ब्राउन हो चुकी है, अब हम इसमें अदरक, लहसुन, हरी मिर्च का पेस्ट ऐड करेंगे। साथ ही साथ हम इसमें नमक ऐड करेंगे और इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे और अगेन हम इसको भून लेंगे फिर से। तो ये देखिए सारी चीज़ें अच्छे से भुन चुकी हैं। अब हम इसमें अपने ड्राई मसाले डाल देते हैं, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर और गरम मसाला। साथ ही मैं इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी ताकि जो भी ड्राई मसाले हैं वो अच्छे से भुन जाएं। तो ये देखिए मसाला हमारा एकदम तैयार है भुन के। अब हम इसमें जो खिचड़ी हमने बॉईल करके रखी थी उस सभी को ऐड कर देंगे। तो सारी खिचड़ी हमने अच्छे से डाल दी है और मिक्स कर दी है। अब हम इसमें ऊपर से एक चम्मच घी डालेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे और एक से दो मिनट के लिए इसको हम अच्छे से पका लेंगे फिर से। तो ये देखिए खिचड़ी में बॉईल आना शुरू हो चुका है। तो खिचड़ी हमारी बनके एकदम तैयार है। तो अब हम इसे एक बाउल में निकाल लेते हैं और गर्मा गर्म हम हेल्दी खिचड़ी सर्व करते हैं। तो ये देखिए बाउल में मैंने निकाल लिया है, गर्मा गर्म खिचड़ी बनके एकदम तैयार है, जो कि बहुत ज़्यादा हेल्दी है। हफ्ते में हमें एक दिन तो ज़रूर खिचड़ी खाना चाहिए, सारी वेजिटेबल ऐड करके और दालों को ऐड करके। तो ये देखिए, I hope आपके लिए ये वीडियो हेल्पफुल रहे। अगर आप वेट लॉस करना चाहते हैं तो उसके लिए भी ये हेल्पफुल रहेगी। तो आप घर में एक बार ज़रूर ट्राई करें और अपनी डाइट में खिचड़ी ज़रूर शामिल करें। अलग-अलग तरीके से खिचड़ी को हम बना सकते हैं, तो ये खिचड़ी आप ज़रूर अपनी डाइट में शामिल करें। सो गाइस, I hope आपको ये वीडियो हेल्पफुल रही हो। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। पास में ही बेल आइकन का बटन है तो उसे भी प्रेस करें ताकि मेरे आगे की वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट recipe के साथ या अदर कोई एक वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।